क्वेश्चन में हमसे कहा गया है अगर twice of cot A equals to seven है तो हमने thrice of sine A plus twice of cos A upon thrice of sine A minus twice of cos A की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। चलिए अब हम जो क्वेश्चन में हमको गिवन है उसे यहाँ पर नीचे नोट डाउन कर लेते हैं। हमें गिवन है twice of cot A equals to seven. अब हम टू को लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड में लेकर के जाएंगे तो ये सेवन के नीचे डिवाइड में आ जाएगा, तब हमारी इक्वेशन हो जाएगा cot A is equals to seven upon two. हमें two cot A equals to seven given है तो इसके आगे हम गिवन लिख भी लेते हैं, ठीक है। और इससे यहाँ पर हमने निकाला cot A equals to seven upon two. चलिए अब हम जिस एक्सप्रेशन की वैल्यू को हमने फाइंड आउट करना है उसको यहाँ पर नीचे नोट डाउन कर लेते हैं। हमें फाइंड आउट करना है thrice of sine A plus twice of cos A upon thrice of sine A minus twice of cos A. ये हमको फाइंड आउट करना है तो इसके आगे हम लिख लेते हैं टू फाइंड। चलिए अब हम इस एक्सप्रेशन के, इस एक्सप्रेशन के न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को साइन ए से डिवाइड कर देते हैं। लिखते हैं dividing numerator and denominator by sine A. चलिए अब हम इस एक्सप्रेशन के न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को साइन ए से डिवाइड करते हैं, तब हमारा ये एक्सप्रेशन हो जाएगा thrice of sine A plus twice of cos A upon sine A upon thrice of sine A minus twice of cos A upon sine A. तो यहाँ पर हमने एक्सप्रेशन के न्यूमरेटर को भी साइन ए से डिवाइड कर दिया एंड डिनोमिनेटर को भी साइन ए से डिवाइड कर दिया। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। अब यहाँ पर, यहाँ पर जो ये thrice of sine A plus twice of cos A upon sine A है, हम इसको लिख सकते हैं thrice of sine A upon sine A plus twice of cos A upon sine A, फिर है अपॉन। अब यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास में है thrice of sine A minus twice of cos A upon sine A, हम इसको लिख सकते हैं thrice of sine A upon sine A minus twice of cos A upon sine A.
चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है thrice of sine A upon sine A. Sine A से साइन ए कैंसिल आउट हो जाएगा तो रह जाएगा थ्री, तो यहाँ पर लिखेंगे हम थ्री, फिर यहाँ पर प्लस है तो लिखेंगे प्लस। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है twice of cos A upon sine A, cos A upon sine A होता है कॉट ए, तो ये हो जाएगा ट्वाइस ऑफ कॉट ए, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्वाइस ऑफ कॉट ए। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है thrice of sine A upon sine A, sine A से साइन ए कैंसिल आउट हो जाएगा, रह जाएगा थ्री तो लिखेंगे थ्री, फिर माइनस है तो लगाएंगे माइनस। अब यहाँ पर हमारे पास में है twice of cos A upon sine A, cos A upon sine A होता है कॉट ए, तो ये हो जाएगा ट्वाइस ऑफ कॉट ए, तो लिखेंगे ट्वाइस ऑफ कॉट ए। अब आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। यहाँ पर है थ्री तो लिखेंगे थ्री, फिर है प्लस तो लिखेंगे प्लस, फिर है टू तो लिखेंगे टू, फिर यहाँ पर है कॉट ए। और यहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चन में हमें दिया है कॉट ए का वैल्यू सेवन अपॉन टू, तो हम कॉट ए की जगह पे लिखेंगे सेवन अपॉन टू। इस टू से ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं इस डिनोमिनेटर पर। यहाँ पर है थ्री तो लिखेंगे थ्री, फिर है माइनस तो लिखेंगे माइनस, फिर है टू तो लिखेंगे टू, फिर यहाँ पर है कॉट ए और हमें कॉट ए का वैल्यू क्वेश्चन में दिया है सेवन अपॉन टू, तो हम कॉट ए की जगह पे लिखेंगे सेवन अपॉन टू। इस टू से ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। यहाँ पर है थ्री तो लिखेंगे थ्री, फिर है प्लस तो लिखेंगे प्लस, फिर यहाँ पर है सेवन। अब आते हैं डिनोमिनेटर पर। डिनोमिनेटर में यहाँ पर है थ्री माइनस सेवन तो लिखेंगे थ्री माइनस सेवन। यहाँ पर है थ्री प्लस सेवन तो आएगा टेन, अपॉन में है थ्री माइनस सेवन तो अपॉन में आएगा माइनस फोर। अब जब हम टू से टेन को डिवाइड करेंगे तो आएगा फाइव, फिर जब हम टू से माइनस फोर को डिवाइड करेंगे तो आएगा माइनस टू। तो यहाँ पर हमारे पास में आ गया है फाइव अपॉन माइनस टू। हम इसको लिख सकते हैं minus of five upon two. तो यहाँ पर हमने निकाला कि thrice of sine A plus twice of cos A upon thrice of sine A minus twice of cos A का वैल्यू है माइनस फाइव अपॉन टू। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।